हैलो बच्चों मैं शची चंद्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल इस्टडी विच चंद्रा शची में तो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी आशा करती हूँ आप सभी अच्छे हो स्वस्त होंगे तो बच्चों आज यहाँ पर मैं मैं कहानी सुनाता हूँ यहां से स्टार्ट करेंगे यह जो है चैप्टर कुछ लेना, कुछ देना जो हमने चैप्टर किया था यह देखो यह है इसका नाम कुछ लेना, कुछ देना पार्ट तीन इसका first part हमने इससे पिछली वीडियो में कर चुके हैं अब हम इसका जो second part है उसको करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो उससे पहले बच्चों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को subscribe कर लें और bell icon को भी प्रैस कर लें जिससे आगे आने वाली वीडियो का आपको time से notification मिल जाएगा तो चलिए करते हैं मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ यहाँ पर एक कहानी दे रखी है तो चलिए कहानी को पढ़ेंगे हम एक बार एक शेर का बच्चा जंगल में रास्ता भूल गया उसने रोना शुरू कर दिया आप भी जब रास्ता भूल जाते तो रोना शुरू करते थे ना जब अकेले होते तो इसी तरह शेर के बच्चे ने भी रोना शुरू कर दिया और अपनी मा को बुलाने लगा एक बूड़े हिरन को उस पर तरसा आ गया वे उसे अपने हां ले आया लेकिन उसे देखका दूसरे हिरन डर गए बाकी सब जानवर भी घबरा गए क्यों क्यों घबरा गए क्योंकि शेर तो जंगल का राजा होता है और वो जानवरों को मार कर खाता है खरगोश गिलहरी चडिया हमारे बीच एक शेर नहीं नहीं खरगोश गिलहरी चडिया बोले मन में सोचा कि हमारे बीच एक शेर रहेगा नहीं नहीं वे हमारे बच्चों को खा जाएगा बूड़े हिरन ने कहा परेशान मत हो मैं उसे समझा दूँगा सुबह उड़ते ही शेर के बच्चे ने सब को धन्यवाद दिया और वहां से जाने लगा खरगोश ने कहा रुको उसे ऐसे मत जाने दो पहले गिन कर देखते हैं कि कहीं उसने हमें धोका तो नहीं दिया हम सब मिलकर 240 होने चाहिए चलो गिने यहां देखो यह रहा जंगल और यहां जंगल में यह रहा शेर का बच्चा यह है बूड़ा हिरन यह खरगोश ठीक है और यह कच्छवा यह मेडर यह सबी जानवर यह गिलहरी यह यह मोर और यह हिरन और यह चिडिया यहाँ पर यह सा भी जो जानवर हैं इसमें जंगल में रह रहे हैं और हिरन के साथ एक बूड़े हिरन के साथ एक शेव का बच्चा तो चलो गिनते हैं टिल्लू ने खरगोश और हिरनों को गिना कितने खरगोश थे 27 और हिरन कितने थे 48 बूरे हिरन ने चड़ियों और गिलहरियों को गिना ठीक है वहाँ पर 124 चड़िया थी और 38 कौन थी गिलहरिया ठीक है, आप देखों, यहां पर यह क्या होदा है? पूरे कितने होने चाहिए सम मिलकर? 240 होने चाहिए तो करगोष कितने से 27 और 48 से हिरन ठीक, अब यहां देखो चलो जोडेँ और देखें कि वहां कितने हिरन और खरभोष है 48, ठीक है? क्या है खर्वोस और सोरी हिरन और खर्वोसों की संक्या कितनी है 27 अब देखो ये क्या है इकाई इकाई ठीक है और ये क्या है दहाई दहाई और ये इकाई ठीक तो अब देखो यहाँ पर हिरन की संक्या चार क्या हो गया दहाई और आठ हो गया इकाई तो 4 जो है मतलब दहाई का मतलब क्या हो गया जो हम दहाई निकालते हैं मतलब ये 4 जो है दहाई है तो क्या आएगा 10 आएगा बराबर 40 दहाई ठीक है तो यहाँ देखो 10 बार 4 लिखा है 1, 2, 3, 4 मतलब 40 और 8 कितने हैं 1 तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 एकाई हो गई 2 कितने हैं 10 मतलब 2, 10, 10 के हैं ठीक है उसाथ कितने हैं 1, 2, 3, ठीक है 4, 5, 6, 7 7 हो गई एकाई के तो यहाँ पर हमने कितने देखे थे 8 एकाई के थे और 7 एकाई के थे तो सारे मिला कर देखो कितने हो गई एकाई के बाकी कितने बचे? एक, दो, तीन, चार, पांच, यह फांच बचे, ठीक? तो चार तो दस के काट पहले बने थे और दो यहां पर बने थे एक और दस का बने थिया, तो दस, बीस, तीस, चालिश, पचास, साट और यह वाला तीन चार, पांच, शे साथ, आख, नो, दस, दस है ये एक एक के काड बाकी बचे कितने पांच, पांच ये बचे ठीक है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, चेसाथ, हमने भी वहाँपर अभी उपर करें थे ना सत्तर, तो यहां देखो आट और साथ को जोड़ा तो क्या आय पांच आया यहां पर एक हांसी लागया तो चार दो उच्छे और एक साथ हो गए 75 ठीक सारे एक की वाले जो काड है साथ रखते हैं तो हमें 15 एक मिलेंगे मतला एक नमबर के काड हमें कितने मिलेंगे 15 और 10 एक नमबर के मिलाकर 10 बनाएंगे एक नमबर की जो काड है यहां से लेके यह 10 तो हमने क्या करा था 10 नमबर का एक कार बना दिया था क्योंकि यह एक नमबर की कितने काड थे 10 बागी बचे थे 5 ठीक तो यहां पर वही किया 1,2,3,4,5,10 जो कार थे 10 की कितने होगे 5 और 2 नीचे कितने हो गए पांच और दो साथ, साथ बन गए, बागी बचे पांच वो और नहीं हा लिख दिये, टीक है, तो ऐसे भी गर सकते हैं आप, और सीधे सीधे भी जोड सकते हैं, इसलिए हिरन और खरवोस की कुल संक्या कितनी हो गई, 75, और टोटल जानवर कितने थे, 240, तो 75 तो एकाई का क्या था, 4 और 8, दहाई का क्या था, 2 और 3 और सेकड़ा एक था, क्योंकि 124 है, ये केवल दहाई तक है, एकाई और दहाई, और ये एकाई, दहाई, सेकड़ा, इसमें 3 संक्याई हैं, तो अब देखो यहाँ पर इनोंने क्या करा है, सेकड़ा कितना है, एक है गया दहाई कितनी है दो दहाई है और तीन दहाई है ठिक तो कितनी हो गई तीन दो पांच पांस दहाई हो गई तो देखो एक दो तीन चार पांच और ये वाला जो दस आया है कहां से आया है ये जो चार एकाई है और आट एकाई है ये देखो तो एक दो तीन चार पांच है स ये वाला जो दस नम्मर का कार्ड जो था इन एक एक नम्मर के कार्ड को मिला करके बनाया है। बागी के चार जो हैं, दो ये वाले और तीन ये वाले, तो दो ये वाले हो गए, ठीक है, और तीन ये वाले हो गए, ठीक, और दो ये वाले हो गए, तो ये हो गए ना, अब कितने हो गए देखो, तो ये दो बचे, तो दो लिख दिये यहां, और दहाई के कार्ड कितने थे, 6, 6 लिख दिये यहाँ और यह 100 नमबर का एक कार्ड है 100 लिख दिये यहाँ ठीक है, फिर 10 को 7 रख लेते हैं और अंत में हमें 100 मिलता है ठीक है, वो तो चलो ठीक है, यह हमने किया इस तरीके से, समझ आया ना आपको, क्या, कि जो दो बचे हैं, वो एक एक नमबर के दो यह कार्ड है, एकाई में आ गए और जो दहाई वाले हैं, ये 6, 10 हैं, तो ये दहाई वाले में आ गए 6 और ये 100 नमबर का एक कार्ड सैकड़ा वाले में आ गया तो 162, ठीक इसलिए गलहरियों और च्डियों की कुल संख्या 162, हिरन और खर्वोज की कुल संख्या 75 बूड़े हिरन ने कहा हमारी कुल संख्या 240 थी देखो अब हम कुल मिलाकर कितने हैं? ठीक है तुम मंदाजा लगाओ, तो भई सीधे सीधे जोड़ो आप एक सो बासट और पच्छतर, पाच और दो साथ, साच च्छत तेरा का तीन, हासी ले और दो दो सो सैंतिस हो गए और थे कितने? दो सो चालिस होने चाहिए दोटर ठीक है तुम मंदाजा लगाओ, शेर का बच्चा घर गया या नहीं? क्या शेर के बच्चे ने किसी जानवर को खा लिया था? इसका पता लगाने के लिए नीचे दिये गए खानों में जोड़ो ठीक है? तो यहाँ पर चडिया और गिलहरियों की संख्या कितनी थी? 162 थी? देखो, चडिया और गिलहरियों की संख्या थी 162 तो यहाँ पर लिखेंगे सबसे उपर 162 और हिरन और खरगोसों की संक्या थी 75 क्या थी 75 और इनकी थी 162 ठीक अब जड़ा जोड़ो पांच और दो कितना हो गया साथ और साथ छे तेरा का तीन हासिल एक एक और एक दो 237 तो भाई कितने कम थे तीन जानवर खा लिए उसने तो तो शेर का बच्चा घर नहीं जाएगा ठीक है क्योंकि उसने खा लिए जानवर कुछ कितने बल्ब एक कार खाने में पहले 270 बल्ब थे दूसरे दिन 123 बल्ब बने कार खाने में कुल मिला कर कितने बल्ब बने ठीक है ठीक है तो यह देखो बल्ब की है फैक्टरी मतलब कार खाना और यह देखो ट्रक पे लद के जा रहे हैं बहुत सारे बल्ब यहां देखो पहले दिन कितने बने 270 तो मतलब बड़ा बॉक्स है दूसरे दिन बने 123 तो छोटा बॉक्स है तो 270 जमा 120 क्या जोड 350 से जादा होगा या 350 से कम होगा आप अंदर्या लगा कर के बता सकते हो कि 270 में यह जो 123 को अजर हम प्लस करेंगे दोनों दिन के जो बल्ब ह वो 350 से जादा होगे या कम होगे तो मुझे लगता है 270 और 100 मिलाकर 370 होगे जोड 350 से जादा होगा बिलकुल जादा होगा क्योंकि देख़ 270 तो यह हैं और 123 में से अगर हम 100 को निकाल लें तो ये 370 तो पहले ही हो गया तो कितना हो गया बड़े 300 से जादा हो गया तो अब हमको निकालना है कि कुल बल कितने होंगे तो यहां देखो यह सोच रही है देखो किट्टू सोच रही है कितने होंगे जोड रही है अब देखो यह हल दिया गए मतलब solve करके बताए गया है तो ये सैकड़ा और ये दहाई और ये एकाई एकाई दहाई सैकड़ा तो सबसे पहले एकाई वाले जोड़ो जीरो और तीन तीन साथ दो नो दहाई वाले जोड़े अब सैकड़े वाले जोड़ो दो और एक तीन हो गए ना तीन 393 वल्ब हो गए देखो कैसे किया आमने 270 है, तो 200 जोड़ो यहां, 70 एक तरफ रख लो, फिर 123 है, 101 तरफ रख लो, और 23 एक तरफ रख लो, तो 300 तो यह हो गए, और 3, 7, 2, 9, तो यह हो गए, तो 300 तो यह हो गए, 93 यह हो गए, तो 393 हो गए, ठीक है, यहां पर इसी तरीके से जोड़ा गया है, अगला देखो, दुकान दार रखी के पास 153 मौंबतियां थी, पारस ने उसे 237 मौंबतियां और दे दी, मतलब इस पे 153 तो पहले से ही थी, ठीक है, मतलब 153 इस पे पहले से जादा होगा या 400 से कम होगा, अब देखो यहां पर, सोचो जरा, इसको तो बहुत सोचना पड़ रहा है, आप तो जल्दी सोच लोगे न, 200 देखो, 200 यहां करते हैं, देखो, 200 और यह 153 में 100 जोड़ दो, 153 का 100 निकाल लो न, तो 300 हो गया, ठीक है, बचा कितना, 37 और ब 90, तो 390 हो गए, तो थोड़ा सा कम हुआ, किस से 400 से, 400 से कम होगा, ठीक, यहां देखो, यहां बताया गया है सवाल करके, तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, तो 7, 3, 10, ठीक है, दहाई पर एक हासी लग गया 3 के उपर, तो 3 और 1, 4 और 5, 9, 2 और 1, 3, 390 मतलब 400 से कम है, इस तरी के से नीचे दी गई कहानी के सवालों को हल करो, पहले सवाल को पढ़ो, फिर उसे अपने शब्दों में कहो, और लिखने से पहले जवाब का अंधारा लगाओ, एक ट्रेंड के डिब्बे में 132 लोग हैं, दूसरे डब्बे में 139 लोग हैं, दोनों डिब्बों में मिला कर कुल कितने लोग होंगे, तो 132 में से पहले 100 निकाल लो, फिर 139 में से 100 निकाल लो, ठीक है, ये हो गए, पहले ही हमारे कितने हो गए, 200, अब कितना बचा, 32 बचा और 39 बचा, इन दोनों को चोड़ लो, 9, एक दो में से 1 किसमें आ गया, तो कितना हो गया, 10 और 11, ठीक है, एक हांसिल लग जा तीन के उपर ठीक है तीन और एक चार और दो शे तो 261 हो गए 200 यह रहे 61 यह रहे और 38 मतलब दहाई हो गई कितनी 30 और 8 हो गया कितना एकाई दहाई सेक्डा 8 हो गया तो100 मिले और इसको मिले कितने 54 तो 100 तो यह हो गए 38 में 44 को जोड़ो यहां जोड़ो 38 में 44 को जोड़ो 8 4 12 का 2 हासिल 1 4 3 7 और 18 82 हो गए 182 हो गए यहाँ पर 82 जोड़ देंगे तो 2 8 182 ठीक तो 8 4 12 का 2 हासिल 1 4 और 48 और 18 ठीक एक सिख्षिका अपने स्कूल में है पता लगाती है कि बच्चों को कौन से फ़ल पसंद है ये हैं बच्चे किसमें एक स्कूल में लड़किया कितनी हैं और लड़के कितने हैं ये हमको बताना है कुल बताओ लड़के और लड़किया ठीक है तो संत्रा जो पसंद करते हैं वो ये हैं और आम जो पसंद करते हैं ये हैं और यहाँ हमको टोटल बताना है फिर पता लगाओ कितने बच्चे ऐसे हैं जो संत्रे पसंद करते हैं और कितने बच्चे ऐसे हैं जो आम पसंद करते हैं कुल मिलाकर स्कूल में कितने बच्चे हैं लड़कियों की संक्या 350 से जादा है या कम तो कितने बच्चे ऐसे हैं जो संत्रे पसंद करते हैं तो देखो ये है लड़कियां संत्रे पसंद करती हैं और लड़के भी पसंद करते हैं तो 8 में 6 को जोड़ो 8 6 14 का 4 3 के उपर हासिल लगाओ दहाई का तो 3 2 5 और 1 6 1 और 2 264 बच्चे ऐसे हैं जो संत्रा पसंद करते हैं अब आम कौन पसंद करता है कितने बच्चे जीरो में 3 जोड़ो 3 चार में 4 जोड़ो 8 दो में 2 जोड़ो 4 चार सो तिरासी बच्चे ऐसे हैं जो आम पसंद करते हैं ठीक है तो कितने हो गए चार सो तिरासी बच्चे ऐसे हैं जो आम पसंद करते हैं कुल मिलाकर स्कूल में कितने बच्चे हैं तो कुल मिलाकर स्कूल में कितने बच्चे हैं देखो तो जो संत्रा पसंद करती हैं लड़कियां वो ये हैं जो आम पसंद करती हैं ये और ये लड़के आम पसंद करते हैं और ये लड़के संत्रे पसंद करते हैं ये और आम पसंद करते हैं ये तो ये टोटल बच्चे हैं हमारे पाफ कितने बच्चे हैं बच्चो टोटल बच्चे हैं तो टोटल बच्चे हम निकालेंगे कैसे कुल मिलाकर इस्कूल में कितने बच्चे हैं तो कुल मिलाकर इस्कूल में बच्चे बताओ देखो 136 लड़कियां जो संत्रा पसंद करती है और 136 लड़किया वो हैं जो आम पसंद करती है तो पहले इन दोनों को जोड़ो ठीक है तो 136 और 246 तो 6, 4, 3, 7, 2, 1, 3 ये हो गई लड़किया कितनी? 376 अब लड़कों की संख्या जोड़ो तो 128 में 243 8 और 210 और 11 हासिले 4, 2, 6 और 1, 7, 2, 1, 3 371 तो लड़के हैं और 376 हैं लड़किया तो अब 376 तो लड़किया हैं 371 जो हैं वो लड़के हैं अब इन दोनों की संख्या को जोड़ो ठीक है? 376 हैं लड़किया और 371 हैं लड़के ये हो गई लड़किया और ये हो गए लड़के तो 6 और 1, 7 7 और 7, 14 कहां से ले 3, 3, 6 और 1, 7 747 कुल बच्चे हैं स्कूल में ठीक है 747 बच्चे हैं स्कूल में लड़कियों की संक्या 350 से जादा है या कम तो जादा है ठीक है, आंसर क्या होगा जादा है क्योंकि कितनी थी लड़कियों की संक्या थी 376 ठीक है अब बच्चों आपको इसमें इसमें जादा होना कि ये संत्रे हैं और ये आम है इसमें जादा है ये यहाँ पर जो लड़कियां हैं total कितनी है 376 है और लड़के कितने थे 371 थी ठीक तो 6 और 1 7 7 7 7 14 3 3 6 और 1 7 ठीक है अब यहाँ पर यह देखो यह वो लड़किया है जो आम और संत्रे दोनों पसंद करती हैं यह वो लड़के हैं जो संत्रे और आम दोनों पसंद करती हैं ठीक है इस तरीके से हमने दोनों को जोड़ दिया और आंसर आ गया 747 अब आगे यहां पर देखो अभ्यास का समय यह ट्रेंद दे रखी है बीस में ग्यारा जोड़ो कितने आएंगे एक दो रेक तीन इकतिस फिर तेरा में से जो है उन्हों को घटाओ कितना आएगा चार आएगा ठीक है सोला में तीन जोड़ो उननिस आएगा ठीक है पांच में दस में से पांच में पांच आएगा इस तरीके से आपको इस सवाल करने है अभ्यास का समय तो पहले देखो कुश्चन दे रखा है तीन सो पैतालिस में बावन जोड़ो तो पांच और दो साथ पांच और चार नो और तीन तीन सो सतान वे इस तरीके से आप जोड़ लेंगे उसके ब पिर दहाई में दहाई जोड़ो पांच और चार नो और सेकड़े के साथ कुछ जुड़ने को नहीं है तो तीन सो सतान वे आएगा ठीक है अगला कोशन देखो इकाई में इकाई जोडो नो और दो 11 का एक दहाई के उपर हासिल लगाओ दो और एक तीन और नो कितना हो गया 12 का 2, हासिल लगाओ, सैकड़े पे 4 और 5, 521 ठीक, अगला देखो, 11 का 1 में जोड़ो, 5, 3, 8, 10 का 10 में जोड़ो, 9, 4, 13 का 3, हासिल 1, 2 और 3, 338 ठीक, अब यहाँ पर 11 जोड़ो, 5, 3, 8, 10 में 10 जोड़ो, 4, 4, 8, फिर सैकड़े में सैकड़ा जोड़ो, 6, 3, 9 अब यहाँ देखो, एकाई में एकाई, 9 आ गया, दहाई में दहाई, 5 और 1, 6, फिर सैकड़ा में सैकड़ा, 7, 2, 9, ठीक, आगे देखो, इसी तरीके से सवाल दे रखे हैं, एकाई में एकाई जोड़ो, 9 और 3 कितना हो गया, 12, हासिल लग गया, 1, 2, और 1, 3, और 1, 4, 3, ठीक, उसी तरीके से एकाई, दहाई, सैकड़ा, ठीक है, यह भी है, इसको भी इसी तरीके से करेंगे, 6 और 4, कितना होता है, 10, तो एकाई काई के नीचे, बाकी का जो दहाई काईगा, उसके उपर हासिल लगा देगे, तो, 0 में 0 जोड़ेंगे, 0, और 1 में 0 जोड़ेंगे, 1, 4, दहाई में दहाई जोड़ो 6 5 11 11 ऐसे लिखेंगे तो एकाई का यहाँ आ जाएगा बाकी बचा एक यह इधर चला जाएगा सैकड़ा पर तो चार तीन सार और एक आठ तीक के 819 यह देखते हैं आठ साथ पंदरा का 5 हासिले चार दो चे और एक साथ चार दो चे और इसको देखो एक और आसान तरीका था करने का क्या कि 6184 में से 600 अलग कर लो दो सो बद्तीस में से 200 अलग कर लो कितना हो गया 800 आठ सो तई यह हो गया बाकी बचा कितना 84 और 32 से जोड़ लो चार दो चै आंट और तीन ग्यारा अब इसको और इसको जोड़ लो, तो 8 और एक कितना हो जाएगा 9, तो 916 आ जाएगा, थीक तो देखो, 4 दो चै आँठ और तीन ग्यारा हाँ से ले, 6 दो आप और इसको, आग आगा 916, थीक इसको भी उसी तरीके से करके देखें, ठीक है देखो, 427 में 400 जोड़ लो, 248 में 200 जोड़ लो, कितने हो गए 600, बाकी बचे कितने है, 27 और 48, ठीक है, 48 बचे है, ठीक है, तो 8, 7, 15 का 5, हांसे ले, 4, 2, 6, और 1, 7, 675, ठीक है, तो 8, 7, 15 का 5, 4, 2, 6, और 1, 7, 4, 2, 6, 675, ठीक है, अब देखो, पहली, जोड़ है मेरा पक्का दोस, लड़ते हम कभी नहीं, मुझको करके मुझे, उसे बुलाओ, जाचो क्या, मैं हूँ सही, ठीक है, खेल, मन की बस, दो दोस इस खेल को खेलते हैं, तुम बस को देखो, हर बस स्टॉप पर कुछ लोग बस में चड़ते हैं, तो वो जमा हो हो जाएंगे, कुछ लोग उतरते हैं, तो वो घटा होते हैं, कुल मिला कर कितने लोग बस में हैं, मन में हल करो, और चर्चा करो, वे दोस जो ठीक उतर देते हैं, उन्हें कुछ अंक मिलते हैं, अपने अंकों की सूची बनाओ, जोड़कर पता लगाओ, कौन जीता, ठीक यह हैं बस, तो यहां पर देखो, 19 में से 5 गए, कितने बचेंगे, 9 में से 5 गए, 4, 14, 15 में से 6 गए, कितने बचेंगे, बताओ जल्दी, 9, 7 में से 3 गए, कितने बचेंगे, बताओ जल्दी, 4, 10 में से 6 गए, कितने बचेंगे, 4, 20 में 4 जोड़ो, कितने हो गया, 24, ठीक हर संख्या को लिखने के चार चार अलग तरीके पता लगाओ यहां पर अगर तुम पहले बॉक्स की सारी संख्याओं को जोडते हो तो तुम्हारा उतर हमेशा 69 आएगा यहां देते पचास में नो जोड़ा 69 ठीक है जीरो और नो जोड़ा 9 तीन दो पांच 69 और जीरो इसी तरीके से आपको ये सवाल करने हैं मालो 70 में आठ जोड़ेंगे तो क्या आएगा 78 तो यहां पर दे रखred है तो 30 में हम कीतना partnerships कि 78 आजाए ठीक है तो 70 जोड़ेंगे तो कितना 40 जोड़ेंगे तो कितना आजाएगा 70 तो हम जोड़ेंगे 48 देखो जब हम 30 में 40 जोड़ेंगे एक मिट को 30 में जब हम 40 जोड़ेंगे तो यह कितना आजाएगा 70 आजाएगा लेकिन 8 और जोड़ने पढ़ेंगे तो कितना आएगा यह चार औरतिंग्ष़ साथ और आपर तब आएगा ना कितना 78 टो हम क्या करेंगे इसáveis गाले साथा gjort अचार हे अच्छे से लिखते हैं तो जीरो और आठ चार तीन साथ आगला देखो इसी तरीके से आप और भी सवाल कर सकते हैं यहां वह असी हो गया यह थी अब यहां 43 लिखा हुआ है तो चालिस और चालिस कितना होता है असी होता है 14 डख दें तो 40 اور 40 कतना हो जाएगा 80 83 ठीक है अब अगला देखो अगले में हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर हम कर सकते हैं 70 50 क्तना होता है 80 तो हम यहां लिख सकते हैं 13 यह हो जाएगा 83, मालो अगर हम यहां पर लिख दें 61 60 70, 80 20 अगर हम जोड़ें तो कितना हो जाएगा 80 और एक्यासी तो हम क्या जोड़ेंगे यहां पर 22 तो दो और एक 3 अच्छे तो 8 हो गया 33 इस तरीके से आप यह जादू वाला जो सवाल है यह कर सकते हैं ठीक है यहां देखो 99 तो 99 कैसे कर सकते हैं 48 जमा एक 99 तो 49 जबाओ इसमें 60 जोड़ेंगे तो 30 और 60 कितना हो गया 90 यहां Yak–59 में जमा नौ पर जीरो करेंगे तो कितना हो जाएगा यहां पर एक्यासी इसमें हर sa грac 99 में झमा जीरो करेंगे तो कितना आएगा यहां पर एक दिज्स दो यहां लिखो 100 और यहां लिखो 102 हो गया ठीक है अगर हम यहां लिखे 101 और इसमें जोड़े एक तो भी हो गया 102 ठीक है और इसके अलावा अगर हम यहां लिख देते हैं कितना नभ्य लिख देते हैं तो नभ्य में हम 10 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा और 50 दे रखा है तो 50 में जब हम 50 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 100 तो हम जोड़ देंगे 2 और जोड़ देंगे तो हो जाएगा 52 52 में 50 जोड़ेंगे 102 बहुत आसान है बच्चो आप करोगे ना तो बहुत मज़ा आएगा आपको 168 तो 168 और ऐसे लिख सकते हो ना 162 जमा आट 168 हो गया ठीक है और आप इसको 150 अगर कर दो तो देखो यह तो है इधर 8 लेकिन 150 में हम क्या जोड़ेंगे 60 हो जाएक दस जोड़ेंगे तो 160 हो जाएगा ना और दस में अगर आप जोड़़ कर है 8 तो 18 जोड़ो यह हो जोड़ेंगे 100 यह हो जाएगा 168 ठीक है तो अगर हम 99 में कितना जोड़ें कि 168 हो जाए तो हम क्या करेंगे इसमें प्लस कर देंगे तो यह हो जाएगा 69 ठीक है तो 9 9 18 और 9 6 15 और 11 168 ठीक अगला अब देखो माथा पच्ची इसमें क्या दे एक दो तीन चार पांच छे की संख्या को गोलों में इस तरह लिखो कि हर लाइन में लिखी संख्याओं का जोड़ बारा हो तो मतलब यह जो गोले दे रखे हैं ठीक है इन में हमें इन संख्याओं को इस तरीके से लिखना है कि अगर हम इधर से जोड़ें तो भी बारा आए इधर से जोड़ें तो बारा आए, इधर से जोड़ें तो भी बारा आए मतलब इन संक्याओं को इस तरीके से लिखना है कि ये बारा हो जाए तो सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पर एक से शुरू करते हैं एक और मतलब यहाँ लिखेंगे च्छै च्छै और एक साथ साथ और पांच बारा ठीक है च्छै और एक साथ पांच बारा और फिर पांच तीन आठ और चार बारा ठीक है च्छै चार दस और दू बारा यह हो गया ठीक है देखूं यहाँ से पांच और एक 6 और 6 कितना हो गया 12 पांच 3,8 और 4 कितना हो गया 12 फिर 6,2,8,4 यह भी कितना हो गया बचो 12 ठीक है अगला कोशन देखो यहां पर हम देख रहे हैं 20 में से 17 गए कितना बचा 3 फिर 19 में से 3 जाएंगे कितने बचेंगे 16 फिर 12 में 9 जोड़ो कितना हो जाएगा 9 और 2 11 एक और एक दो फिर 20 में से 9 जाएगे तो कितना बचेंगा 11 अगला देखो मिठ्ठू के बस्ते तक पहुंच यह हैं यहां पर यह बस्ता है और यहां पर भी नीचे कुछ दे रखी है यह रहा मिठ्ठू का बस्ता तो आपको यहां तक पहुंचना है कैसे यह देखो यह यहां पर यह सवाल आपको दिये गए हैं 75 में 20 जोड़ा 95 में 60 जोड़ा 150 फिर 25 30 और 3 जोड़ना है देखो अब 95 यहां से हम नए एंट्री की और यह 150 अब हमें इससे आगे आगे बढ़ता जाना है जैसे जैसे जमा के सवाल हम करते जाएंगे हम मिठ्थू के बस्ते तक पहुंचते जाएंगे तो 150 के बाद क्या आएगा 25 और 30 और 3 ठीक है तो सबसे पहले हम एकाई वाले जोड़ेंगे यह है एकाई वाले 3 और 5 कितना हो गया 8 अब जोड़ो दहाई वाले 3 2 5 यह हो गया 58 अब देखो 58 का है अब हम पहुंच गए यहां ठीक आप देखो इसके बाद क्या आएगा 58 के बाद है अब देखो 9 40 और 31 ठीक है 9 एक सकीनिस को ऐसे उतारते है चालिस 31 और 9 नो और एक 10 का 0 हासिल एक 4 3 7 और 8 कितना हो गया 80 हो गया ठीक है देखो कैसे एकाई में एकाई जोड़ो एक और 0 जीरो और 9 कितना हो गया 10 का 0 दहाई पे हासिल लगाओ चार और एक 5 और 38 कितना हो गया 80 कहले हम कहाँ पहुंचे थे 58 पे अब हम पहुंच जाएंगे कहाँ पर 80 यह पहुंच गए हम 80 ठीक है अगला देखो 500 और 200 तो 5 में 2 जोड़ो कितना हो गया 7 पीछे की 2 जीरो लगा दो कितना हो गया 700 अब हम किस पे चलेंगे 700 पर 700 देखो कहाँ है तो 80 से हम आए कहाँ 700 पर ठीक उसके बाद 400 और 300 अब देखो 400 यह है और यह 350 है तो 350 में से 300 अलग कर दो चार तीन 700 और फिर पचास जोड़ो 750 हो जाएगा यह ठीक है देखो कैसे 400 और 300 700 हो गया बागी बचा कितना पचास पचास में जोड़ो 750 हो गया ठीक है अब 750 असी के बाद यह रहा 750 ठीक आगे देखो इसी तरीके से आपको सारे सवाल करने हैं 670 और 120 चैसो सत्तर और 120 ठीक है जोड़ो जीरो साथ दो नो छे और 17790 अब आप कहां जाएंगे 790 पर जाएंगे ठीक है तो यह रहा 750 इसी तरीके से आपको क्या करना है बच्छो सारे सवाल आपको कर लेने हैं यह बस थोड़ी से सवाल बचे हैं जो कि आप खूद करेंगे ठीक ह ज्यादा टफ नहीं है तो यह बस देखो एक और करके बता देते हूं 380 में 210 जोड़ने हैं आपको ठीक है जीरो और जीरो आठ और एक नो तीन दो पांच पांच तो 590 देखो कहां पर है यह रहा 550 साथ सो पचास से 590 पर चले जाओं ठीक है फिर उसके बाद है दो सो 105 और 650 तो 5 और 5 628 850 855 पर चलो यह रहा 855 तो उसके बाद बाकी की जो सवाल है वह आप करेंगे और मिट्ठू के बैक तक पहुंचेंगे ठीक है आगे देखो कार्ड खेल एक दिन बबली और गोकु खेल रहे थे बबली ने गोकु को अलग संख्याओं के तीन कार्ड उसने कार्डों को दो तरीकों से रखा, ये देखो, 150 वाला कार्ड है, 120 वाला और 30 वाला, क्या तुम इन कार्डों को इन दो तरीकों के अलावा किसी और तरीके से भी रख सकते हो, ठीक है, बबली ने उसे इस तरीके से रखा, 120 में 30 जोड़ा, 150, फिर उसने 30 में 120 जोड़ा, हैं तुम्हारे card है जो यह card दे रखें यह तुम्हारे है आप सोचो संक्याओं को अलग लग तरह से लिखने से क्या क्या तरीके हो सकते हैं यहाँ दे रखा 50 यह 70 अग 20 ठीक है तो जब आप यह पचास लिखेंगे और यहां लिखेंगे 20 तो यह हो जाएगा सतर ठीक और यहां लिखेंगे बीस और यहां लखेंगे पचास तो भी हो जाएगा सतर ठीक है तो अभी कितना हो जाएगा सतर ठीक है अब यहां पर अगर लिखेंगे आप सतर और यहां लिखेंगे पचास तो जब 70 में से 50 घटाएंगे तो कितना आजाएगा 20 ठीक है जब आप 70 में से 50 घटाएंगे तो आजाएगा 20 ठीक है और यहां लिखेंगे 50 यहां लिखेंगे 70 और जब 50 को 70 में से घटाएंगे तब भी आएगा 20 ठीक अगला कोशन देखो 30, 42, 12 अगर हो पर हम 30 लिख दें और यह लिख दें 12 तो आएगा 42 जीड़ो और दो तीन और इक चार अब ये लिख दो 12 और ये लिख दो 13 तो फिर 0 और 2, 2, 3,4 आ गया ना फिर से 42 ठीक है अब यहां लिखेंगे हम के तना 42 और यहां लिखेंगे 30 माइनस करो 10 मैंसे 2 मैंसे 0 गया 4 मैंसे 3 गया 1 और यहां लिख दें अगर हम 30 और यहां लिख दें 42 तब भी 42 मैंसे 30 घटाएंगे आईगा 12 ठीक है तो यह हो गई आपकी complete exercise अगर आपको इसमें कुछ समझ में ना आया हो तो मुझे comment box में जरूर लिखें और अगर आपको समझ आया है तो भी आप मुझे comment box में जरूर लिखें ठीक है और अब क्या करेंगे सभी बच्चे वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे बाबाई